हेलो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 8 hindi का चैप्टर नंबर 8 बच्चे की दुआ का संपूर्ण question answer. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यदि बच्चों आप लोग अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक कर लेंगे, ठीक है ना। और मैं आप लोग को एक जानकारी दे दूं कि मैंने आप सभी को चैप्टर नंबर है ना, चैप्टर नंबर 1 से लेकर, ठीक है ना, 1 से लेकर 7 तक का हिंदी में हमने क्वेश्चन आंसर समाप्त कर रखा है। यदि नहीं देखें तो जाकर देख लीजिएगा, पूरा प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ऑल सब्जेक्ट का, ठीक है ना। तो वहाँ से जाइएगा, हर सब्जेक्ट का आप लोग देख सकते हैं, जो भी सब्जेक्ट आप लोग को पढ़ना होगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर करते हैं। तो यहाँ से आप लोग का जो प्रश्न अभ्यास है बच्चों वो शुरू होता है। और यहाँ पर आप लोग का जो क्वेश्चन है ये पाठ से लिया गया है। और फर्स्ट क्वेश्चन कहता है, इस कविता में कवि किन किन चीज़ों की चाह रख रहा है, ठीक है ना। जो कवि हैं इस कविता के, बच्चे की दुआ के जो कवि हैं वो इस कविता में क्या क्या चाह रख रहे हैं, तो आप लोग लिखिएगा। तो देखिए उत्तर में आप लोग क्या लिखिएगा यहाँ पर, तो आप लोग ये भी आंसर में लिख सकते हो। हमें है ना ईश्वर से ज्ञान, विद्या, आरोग्यता तथा परोपकार की भावना की मांग करेंगे, ठीक है। ये बात आप लोग भी लिख सकते हो, ठीक है। आप लोग समझ गए। आप लोग यहाँ पर लिख लीजिएगा कि यहाँ पर विद्या की चाह रख रहे हैं कि हम लोग को जो है ईश्वर ये विद्या दे, ठीक है ना। ये सब आप लोग लिख लेंगे जो हम बताए अभी। दूसरा क्वेश्चन कहता है, कविता में संसार को बेहतर बनाने की कामना मुखर हुई है, उन कामनाओं को अपने शब्दों में लिखिए। तो चलिए हम लोग आंसर जानते हैं। तो बच्चा जी आप लोग आंसर में लिखिएगा, हे ईश्वर मुझसे मेरे वतन की शोभा बढ़े, जिस तरह फूल खिलकर फुलवाड़ी की रौनक को बढ़ा देता है, मैं अपने दम पर दुनिया को अज्ञानता को दूर कर दूं, मैं अपने कर्म से हर एक क्षेत्र में खुशी ला दूं। मतलब जो भी लोग अज्ञान हैं उनमें हम लोग क्या कर दें, ज्ञानता भर देंगे, उनको ज्ञानी बना देंगे, ठीक है ना। जिस प्रकार आप लोग देख रहे होंगे कि फूल जो होता है ये खिलकर फुलवाड़ी को रौनक बना देता है, उसी प्रकार हम अपने ज्ञान से दूसरे को भी ज्ञानित बनाएंगे, ठीक है, विद्वान बनाएंगे, ये नहीं अज्ञानता को दूर नहीं करेंगे जी। तो चलिए आगे आप लोग का क्वेश्चन है पार्ट से आगे का। तो पार्ट से आगे का फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग का कहता है, यहाँ पर देख सकते हैं, कहता है अल्लाह बुराई से बचाना मुझको तथा नेक राह में चलने की शक्ति प्रदान करना। नज्म की किन पंक्तियों में ऐसा भाव स्पष्ट किया गया है, नज्म की उन पंक्तियों को लिखिए। तो चलिए बच्चा जी हम लोग आंसर देखते हैं। तो आंसर में लिखिएगा आप लोग, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, ठीक है ना। इस प्रकार आप लोग लिख लीजिएगा। दूसरा देखिए कहता है, आपके घर में या पड़ोस में बुजुर्ग होंगे, आप उनकी देखभाल कैसे करना चाहेंगे उल्लेख कीजिए। मतलब आपके घर के जो पड़ोस, पड़ोस मतलब क्या, जो हम लोग के आसपास रहते हैं, ठीक है, घर के आसपास, घर के पास वाले घर के जो व्यक्ति रहेंगे उसी को हम लोग पड़ोस के व्यक्ति बोलते हैं। और वहाँ पर आप लोग बुजुर्ग मतलब क्या, बूढ़े व्यक्ति होते होंगे, आप उनकी देखभाल कैसे करना चाहेंगे इसको आप लोग को बताना है। तो लिखेंगे हमारे घर या पड़ोस में जो बुजुर्ग हैं मैं उनकी देखभाल, उनकी सेवा तथा ज़रूरत की चीज़ें को पूरा करके करूँगा। मतलब उन वो जो भी चीज़ उनको ज़रूरत होगी मैं उनकी ज़रूरत को पूरा करूँगा, ठीक है। चलिए तीसरा है अल्लाह और ईश्वर में कोई फ़र्क नहीं, इस बात से आप कहाँ तक सहमत हैं स्पष्ट कीजिए। तो लिखेंगे अल्लाह या ईश्वर एक ही का नाम है, इस बात से हम पूर्ण रूप से सहमत, दोनों नाम भगवान के पर्यायवाची मान लेना चाहिए, ठीक है ना। देखिए जो लोग होते हैं अलग अलग धर्म के लोग, वो अपने अपने ईश्वर को अलग अलग धर्म के पुकारते हैं, लेकिन ईश्वर क्या है, एक है, ठीक है ना। आप लोग बहुत सारे कविता पढ़े होंगे। चलिए जी व्याख्या कीजिए, व्याख्या करने को बोल रहा है, कविता की पंक्ति दिया गया है, इसका व्याख्या करना है। कहता है जिंदगी हो मेरे परवाने की सूरत या रब, इल्म की सम से मुझको मोहब्बत या रब, ठीक है ना जी। तो आप लोग लिखेंगे प्रस्तुत नज्म हमारे पाठ्य पुस्तक किसलय भाग 3 के बच्चे की दुआ पाठ से लिया गया है, जिसके गायक या फिर जिसके जो लेखक हैं, है ना, या फिर आप गायक लिखिए, जो कविता को गा रहे हैं तो गायक हुए मोहम्मद इकबाल। इस नज़मे में बच्चे भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर मेरी ज़िंदगी परोपकार के लिए हो, शिक्षा प्राप्ति से मुझे मोहब्बत हो। ओके बाबू, लिख लीजिएगा। दूसरा देखिए कहता है हो मेरे दस से ये यूं ही मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की जीनत। तो लिखेंगे प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक किसलय भाग 3 के बच्चे की दुआ पाठ से लिया गया है। यह पाठ मोहम्मद इकबाल की रचना है, ठीक है ना। इस पंक्ति के माध्यम से कहना चाहते हैं हे प्रभु मैं अपने बल पर दुनिया की शोभा बढ़ा दूँ, जैसे फूल से फुलवारी की शोभा बढ़ जाती है, उस प्रकार मैं अपने ज्ञान से पूरे दुनिया के ज्ञान को मिटा दूँ, ठीक है, अज्ञानता को मिटा दूँ, ठीक है, ज्ञान को नहीं अज्ञानता को मिटाना है। चलिए गोवा में मेरे अल्लाह खुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको। लिखेंगे प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक किसलय भाग 3 के बच्चे की दुआ पाठ से लिया गया है। यह पाठ मोहम्मद इकबाल की रचना है, ये भी आपको लिखना जरूरी होता है, लेखक का नाम। इस पंक्ति के माध्यम से बच्चे भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हे अल्लाह, हे ईश्वर, हे ईश्वर मुझे बुराई से बचाना तथा जो नेक राह हो उसी राह पर चलाने की कृपा करना, ठीक है। तो चलिए बाबू आगे है, इन्हें भी जानिए, इन्हें भी जानना है आप लोगों को। कहता है पाठ में अनेक शब्द दिए गए हैं जिनमें नुक्ते का प्रयोग हुआ है, ठीक है ना।
आगे है उर्दू के विभिन्न वर्गों के नीचे बिंदु का प्रयोग होता है, ये बात आप लोग को पता होगा, इन्हें नुक्ता कहते हैं। उर्दू का जो भी शब्द होता है उसके नीचे में जो बिंदु प्रयोग होता है उसको नुक्ता कहते हैं। नुक्ते प्रयोग 5 वर्षों में होता है, क ख ग ज फ। इनके चलते अर्थों में बदलाव आ जाता है। जैसे में पाठ में ऐसे शब्दों को चुनकर लिखिए जिसके नीचे नुक्ता लगाए, तो जिंदगी, खुदाया, जीनत, गरीबो, जयपो, ये सब के बीच क्या नुक्ता लगा है, नीचे में क्या बिंदु लगा हुआ है, इसको हम लोग नुक्ता बोलते हैं। ओके जी, चलिए आप लोग समझ गए। आगे आप लोग का गतिविधि का क्वेश्चन है, कहता है इस कविता में मिलती जुलती और भी कविताएं आपने सुनी होगी, इसको आप लोग को अपना कक्षा में सुनाना, तो ये आप लोग स्वयं करेंगे, हम आएंगे थोड़ी आपके बदले में आपके कक्षा में जाकर गाएंगे, तो बाबू ये आप लोग को खुद ही करना है। तो इस प्रकार आप सभी जो हैं इस चैप्टर का संपूर्ण क्वेश्चन आंसर को देख लिए हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। बाबू आप लोग को डेली क्लास हमारा शाम के 6 बजे मिलता है, और यदि आप लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर का PDF लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को यहाँ पर PDF link नाम से एक लिंक दिखेगा ब्लू कलर में, ठीक है ना। तो उसको आप लोग को क्या करना है जी, क्लिक करना होगा, HTT ऐसे करके कुछ होगा तो ठीक है ना, svmclasses.com, तो वहाँ पर जाकर आप लोग PDF download कर सकते हो, गूगल पर सर्च करना है, ठीक है बाबू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और मैथ का क्लास भी आप लोग का चल रहा है रेगुलर, सुबह के 7 बजे, सुबह के 7 बजे में चलता है, तो उसको भी जाकर देख लीजिएगा। मैं जहाँ पर क्लास चलता है उस चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके बाबू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।